मेरा नाम प्रांजल है और आज हम लोग बात करने वाले हैं आरएलसी पैरामीटर के बारे में। पुराने लेक्चर अगर आपको याद होंगे तो मैंने वहाँ पे आरएलसी पैरामीटर के मतलब को बताया था। मैंने बताया था कहाँ से आरएलसी पैरामीटर आते हैं, यानी कि लाइन के जो भी पैरामीटर हैं वो कैसे आते हैं पिक्चर के अंदर, इसके ऊपर चर्चा करी थी, ठीक है। आज एक एक पैरामीटर को हम थोड़ा ध्यान से देखेंगे। ये पूरा लेक्चर जो होगा ये रेजिस्टेंस पे बेस्ड है। बचे हुए जो एल और सी हैं इनको हम लोग आने वाले लेक्चर में कवर करेंगे। साथ ही साथ G M D G M R के कॉन्सेप्ट को भी इस सीरीज़ के अंदर डिटेल में देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, कोई भी कंडक्टर ले लो, उसके अंदर करंट फ्लो कर रहा होगा तो अगर उसके अंदर चार्ज है तो वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे पास मौजूद होगी, यानी कि किसी भी तरीके के कंडक्टर में अगर चार्ज होगा तो चार्ज है तो इसका मतलब उस चार्ज के आसपास इलेक्ट्रिक फील्ड होगी। पॉजिटिव होगा तो बाहर जाती हुई होगी, नेगेटिव होगा तो अंदर जाती हुई इलेक्ट्रिक फील्ड हमें देखने को मिलेगी। नाउ ये तो हो गया चार्ज की बात। अब इसी तरीके से अगर कोई इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है, जैसा कि करंट फ्लो करे कंडक्टर के अंदर, तो अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा। अगर वो करंट जो है वो बाहर की तरफ निकल रहा होगा तो मैक्सवेल्स के हिसाब से इस तरीके की मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होगी, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज। वहीं पे अगर करंट अंदर की तरफ जा रहा होगा क्रॉस में तो रिवर्स डायरेक्शन में मैक्सवेल्स का राइट हैंड रूल से हम निकाल सकते हैं, डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ होगी तो क्लॉकवाइज होगी, ठीक है। तो clockwise and anti clockwise, ठीक है, ये दो तरीके की मैग्नेटिक फील्ड हो सकती है अगर कंडक्टर में करंट फ्लो कर रहा है तो। वो मैग्नेटिक फील्ड भी हमने मार्क कर ली है येलो कलर की लाइन से, this is the magnetic field, ठीक। नाउ जब किसी भी कंडक्टर अंदर करंट फ्लो करेगा तो वो कंडक्टर कुछ उसको अपोज करेगा, अपोज करेगा तो वहाँ पे हीटिंग होगी, कोलिजन होगा इलेक्ट्रॉन का। जब इलेक्ट्रॉन आपस में कोलाइड करेंगे तो उसकी वजह से हीटिंग क्रिएट होगी, उस हीटिंग को मैंने रेड कलर से दिखा दिया तो हीटिंग भी होगी। अब ये तीनों इफेक्ट हमें पूरे सिस्टम के अंदर फ्लो होने वाले करंट को, वोल्टेज जो पास हो रहा है सप्लाई और रिसीविंग एंड के वोल्टेज को अफेक्ट करेंगे। तो इस चीज़ को कैलकुलेट करने के लिए, इस चीज़ को पिक्चर में इंक्लूड करने के लिए हमने क्या करा है, हमने पैरामीटर्स ले लिए। मैग्नेटिक फील्ड के लिए हमने इंडक्टेंस ले लिया, इलेक्ट्रिक फील्ड को अंदर इंक्लूड करने के लिए हमने कैपेसिटेंस बना दिया, और हीटिंग के इफेक्ट को दर्शाने के लिए हमने ये रेजिस्टेंस पिक्चर के अंदर ले लिया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या करा, तीनों चीज़ें हमने पिक्चर के अंदर ले ली, ठीक। नाउ इस पर्टिकुलर पार्ट में हम लोग रेजिस्टेंस के ऊपर चर्चा करेंगे, यानी कि देखेंगे जो हीटिंग हो रही है और उसकी वजह से सिस्टम में क्या चेंजेस आते हैं और कैसे वो हीटिंग जो होती है किन किन फैक्टर पे डिपेंड करती है। तो हीटिंग से मेरा मतलब है रेजिस्टेंस की हम लोग बात करने वाले हैं। तो बेसिकली अगर रेजिस्टेंस की डेफिनेशन की बात कर लें तो opposition offer by transmission line, यानी कि transmission line जो भी अपोजिशन ऑफर करेगी कंडक्टर को, transmission line कंडक्टर जो भी अपोजिशन ऑफर करेगा इलेक्ट्रॉन के फ्लो को या करंट के फ्लो को, उसको हम लोग रेजिस्टेंस कह देते हैं। देखो अब होता क्या है, अगर आप किसी वायर के अंदर या किसी भी मेटल के अंदर करंट एक पोटेंशियल सेटअप करोगे, ठीक है, पॉजिटिव नेगेटिव, तो वो उसके अंदर करंट सेटअप करेगा। ना ये करंट सेटअप इतना आसान नहीं होता है, उसको कुछ अपोजिशन ऑफर होगी और वो अपोजिशन को ही नाम हम लोग रेजिस्टेंस के रूप में दे देते हैं, ठीक है।
तो एक तो ये बेसिक डेफिनेशन हो गई बेसिक इलेक्ट्रिकल फर्स्ट ईयर की। ना दूसरी चीज़ यहाँ पे आती है कि ये जो रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, ये कोई एलिमेंट तो है नहीं। देखो एक होता है रजिस्टर, बहुत ध्यान से समझना, एक होता है रजिस्टर। रजिस्टर होता है एक एलिमेंट जो खरीद के लाते हैं ना, जिसमें ये रिंग पड़े होते हैं और हम उसमें निकालते हैं कितने ओम का रजिस्टर है। और एक होता है रेजिस्टेंस। तो रेजिस्टेंस क्या है? रेजिस्टेंस इज द प्रॉपर्टी है, ठीक है। ये क्या है? ये प्रॉपर्टी है, बहुत ध्यान से समझ लेना इसको। ये प्रॉपर्टी है और रजिस्टर क्या है? ये एलिमेंट है, ठीक है। तो किसी भी transmission line के अंदर जो भी उसको रेजिस्टेंस ऑफर हो रहा है वो आ, कोई एलिमेंट तो है नहीं, कोई हमने रजिस्टर तो लगाए नहीं रखे हैं अपने transmission line के अंदर। हम तो चाहते हैं कि देखने में एक भी रजिस्टर नहीं लगा होता है, लेकिन ये क्या है कि मटेरियल की प्रॉपर्टी के कारण रेजिस्टेंस पिक्चर में आ रहा है। तो इसीलिए जो भी चीज़ ऐसे प्रॉपर्टी की वजह से आती है तो वो जितनी ज़्यादा लेंथ होगी उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस पिक्चर में आएगा, यानी कि वो एक पॉइंट पे कंसनट्रेटेड नहीं है, और जब कंसनट्रेटेड नहीं है तो वो कहलाएगा डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटेड और लम्प्ड पैरामीटर दो तरीके के सिस्टम होते हैं, दो तरीके के पैरामीटर हम transmission line में इंक्लूड करते हैं। डिस्ट्रीब्यूटेड मीन्स जो कि पूरे लेंथ वाइज बिखरे हुए हैं, यानी कि अगर यहाँ खड़े होकर देखोगे तो कम रेजिस्टेंस दिखेगा, यहाँ पे देखोगे तो ज़्यादा दिखेगा, दो इतना सारा वायर का रेजिस्टेंस पिक्चर में आ जाएगा। So this is the distributed parameters. ना इसके ऊपर एक बड़ा ही प्यारा लेक्चर डिस्ट्रीब्यूटेड और लम्प्ड पैरामीटर का डाल रखा है, लास्ट में लिंक दे दूंगा, देख लेना उसे, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, सही। तो हमने देखा भाई transmission line है, उसके अंदर जो रेजिस्टेंस है वो बिखरा हुआ है और उसको हमने डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर का नाम दिया था। तो सबसे पहले तो एक क्वेश्चन इस पर डायरेक्टली रखा हुआ मिल सकता है आपको कि रेजिस्टेंस किस टाइप का होता है transmission line में, तो बेसिकली डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर होता है, ठीक है, बात समझ में आ रही। लेकिन हम लोग हर बार डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर नहीं लेते, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर के साथ जब इक्वेशन सॉल्व करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा दिमागी खर्चा करना पड़ेगा, समय बहुत लग जाएगा। तो इसीलिए हम लोगों ने क्या दिमाग लगाया, हमने कहा कि transmission line को तीन कैटेगरी में बांट दिया, ठीक है, शॉर्ट, मीडियम और लॉन्ग, ठीक, तीन कैटेगरी बांट दी। अब ये जो तीन कैटेगरी हैं ये कैसे बांटी गई हैं, इसके ऊपर भी ऑलरेडी एक लेक्चर पड़ा हुआ है, लेंथ ऑफ transmission line, जाके देखो उसे, उसके अंदर चर्चा करिए, मैंने बहुत डिटेल में बताया हुआ है, ठीक है। अब इनके एक हल्का सा समझ लो यहाँ पे, शॉर्ट का मतलब ऐसी transmission line जिसकी लेंथ 80 से कम है वो शॉर्ट में डाल दी। मीडियम मतलब 80 से 200 किलोमीटर की लाइन है उसे मीडियम कह दिया, और 200 के किलोमीटर के ऊपर की लाइन है, यहाँ किलोमीटर लिख लेना, ठीक है, 200 किलोमीटर के अगर ऊपर की लाइन है तो वो लॉन्ग की कैटेगरी में आ गई। तो जब भी हम शॉर्ट और मीडियम लाइन की साथ डील करेंगे तो रेजिस्टेंस को हमेशा लम्प्ड पैरामीटर की तरह ट्रीट करेंगे, मतलब इस पूरे लाइन के रेजिस्टेंस को एक रजिस्टर की तरह ट्रीट करेंगे। समझ में आ रही बात है? हम ये मानेंगे कि पूरा का पूरा transmission line का जो रेजिस्टेंस है वो एक पॉइंट पे कंसनट्रेटेड है, ठीक है, क्लियर है। लेकिन जब बात आएगी लॉन्ग transmission line की, ठीक है, बड़ी 200 किलोमीटर से ज़्यादा की, तो वहाँ पे हम ऐसा नहीं करेंगे, वहाँ पे हम डिस्ट्रीब्यूटेड यानी कि ओरिजिनल जो फीचर है रेजिस्टेंस का कि लाइन में डिस्ट्रीब्यूटेड है उसको ट्रीट करेंगे वैसे। अब इसके पीछे कहानी क्या है, देखो जब शॉर्ट और मीडियम की बात करते हैं और लम्प्ड पैरामीटर लेके कैलकुलेशन करते हैं तो लगभग लगभग लम्प्ड पैरामीटर ले लो चाहे डिस्ट्रीब्यूटेड ले लो, आंसर सेम आएंगे।
तो इसलिए हमने लम्ड ले लिए। जब सेम ही आंसर आने, एरर बहुत कम होता है, ठीक है। अगर एरर हमारा बहुत कम रहेगा तो हम क्या करेंगे, लम्ड का लेके काम चला लेंगे। लेकिन जब बात करेंगे डिस्ट्रीब्यूटेड की, तो उसके अंदर अगर हम लोग लम्ड ले लेंगे तो बहुत ज़्यादा एरर आ जाता है। तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड पैरामीटर केवल लॉन्ग में यूज़ करते हैं, क्योंकि लॉन्ग में अगर लम्ड लोगे तो एरर आ जाएगा। तो that is the case. Clear हो गया यहाँ पे। तो मैंने सारी टेक्निकल चीज़ें बता दी, क्यों लम्ड ले रहे हैं, क्यों डिस्ट्रीब्यूटेड ले रहे हैं, ठीक है। नाउ इसके अलावा अगर हम बात कर लें फॉर्मूले की, तो दो फॉर्मूले हैं रेजिस्टेंस के। पहला है कि जो कितनी लॉस हो रही कंडक्टर में डिवाइड बाई आई स्क्वायर, ये फॉर्मूला यहाँ से आया है कि जो पावर लॉस होगी हीटिंग के रूप में आई स्क्वायर आर होगी, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे आई स्क्वायर आर. अब यहाँ से रेजिस्टेंस निकाल लो तो P divide by I square is known as resistance, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला बहुत ही बेसिक है, रो एल बाई ए, ठीक है। One of the most important and useful formula, सबको पता होगा, रो एल बाई ए। यहाँ पे रो क्या है, रो तुम्हारी रेजिस्टिविटी है, ठीक है। Resistivity length of the conductor and area of the conductor, ठीक है। क्लियर हो गया, ये चीज़ समझ में आ गई होगी। नाउ अब देखते हैं कि कौन कौन से फैक्टर इसको अफेक्ट करते हैं। तो सबसे पहला फैक्टर जो है वो ए सी डी सी का क्या असर पड़ता है, ये इस पर स्टार मार्क कर लेना, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, वाइवा में। जनरली जब हम ए सी डी सी की बात करते हैं तो ए सी की जब, सॉरी पहले डी सी को देख लेते हैं, ठीक है। डी सी की जब कैटेगरी में बात करते हैं तो डी सी के अंदर अगर तुम कोई कंडक्टर मार्केट से खरीद के लाए हो तो वहाँ पे देखने को मिलता है कि पूरा करंट जो है वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, यानी कि करंट डेंसिटी जो है वो प्रॉपर बटी हुई है, लोग जो हैं हर तरफ बिखरे हुए हैं, ठीक है। तो जो करंट आ रहा है निकल के, यानी कि अगर एक पाइप मान लें तो पाइप में से पानी जो निकल रहा है ना, तो वो पूरे यूनिफॉर्मली निकल रहा है उस पाइप से बाहर की तरफ, ठीक है। तो वो हमारा यूनिफॉर्म करंट डेंसिटी होगी, ऐसा होता है डीसी केस में। लेकिन जब बात करते हैं एसी के केस में, तो दो पैरामीटर पिक्चर में दो इफेक्ट आ जाते हैं पिक्चर के अंदर। पहला स्किन इफेक्ट, इसके ऊपर कई बार मैंने शॉर्ट लेक्चर्स के अंदर कवर करा हुआ है ये। इसके ऊपर डिटेल्ड लेक्चर स्किन और प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट पे अगर डिटेल्ड लेक्चर चाहिए कि कैसे होता है, मतलब बिल्कुल बाल की खाली अगर निकालनी है, ये पता करना है कि कैसे होता है एटॉमिक लेवल पे स्किन और प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट, मतलब बिल्कुल पता कर लेना है कि ऐसे ही होगा, तो कमेंट सेक्शन में स्किन और प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट में से कुछ भी डाल देना, तो मैं उसके ऊपर सेपरेट लेक्चर बना दूंगा, वरना मैं ये मान के चलूँगा कि तुम्हें पता है, ठीक है। तो स्किन इफेक्ट अगर चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में एक छोटा सा मैसेज लिख दो कि सर स्किन इफेक्ट भी करा दो डिटेल्ड में, तो डिटेल्ड में मज़ा आने वाला एकदम बढ़िया लेक्चर बना देंगे। चलो लेक्चर पे आते हैं। तो बेसिकली जब हम एसी के अंदर बात करते हैं तो क्योंकि एसी मतलब alternating current, variable flux, variable flux होगा तो वहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स इन्वॉल्व होता है। वेरिएबल फ्लक्स होने की वजह से क्या होता है कि यहाँ पे सेंटर पे, सेंटर पोर्शन में फ्लक्स लिंकेज ज़्यादा होता है बाहर के कंपैरिजन में, तो इसलिए क्या होता है यहाँ का सेंटर का जो रिएक्टेंस है वो बढ़ जाता है कंपेयर टू द आउटसाइड, तो इसीलिए करंट क्या होता है खिसक के आउटसाइड चला जाता है, मतलब उसके बाउंड्री पे फ्लो करने लगता है कंडक्टर की, यानी कि कंडक्टर की बाउंड्री कह लो और अगर हम कंडक्टर को एक इंसान मान लें तो उसके शरीर पे फ्लो करने लगता है, तो शरीर मतलब स्किन पे, ठीक है, उसके स्किन पे। तो यहाँ से वर्ड आया स्किन इफेक्ट। स्किन इफेक्ट में बेसिकली क्या होगा कि करंट जो फ्लो कर रहा था पूरे यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड था डीसी में, वही सेम करंट जो होगा वो कॉर्नर पर शिफ्ट हो जाएगा, बाउंड्री पर शिफ्ट हो जाएगा, बाउंड्री पर फ्लो करने लगेगा, ठीक है। ये होता है स्किन इफेक्ट। प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट क्या होता है, ये भी होता वेरिएबल फ्लक्स के कारण ही है, वेरिएबल एसी करंट, क्योंकि वेरिएबल करंट है, और जब भी वेरिएबल करंट होगी D I by D T, तो वहाँ पे फैराडे आ जाएंगे, लेंस आ जाएंगे और रिएक्टेंस, ये सब पिक्चर में आ जाएगा। तो इसकी वजह से ही दोनों इफेक्ट होते हैं। तो प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट जो होता है बेसिकली ये भी इसी वेरिएबल करंट की वजह से होता है, क्योंकि एसी में। और इसके अंदर एक नई चीज़ देखी जाती है, इसके अंदर खास बात देखने को मिलती है, करंट जो होता है ना वो स्किन पे नहीं, वो एक तरफ शिफ्ट हो जाता है, लेफ्ट या राइट, ठीक है। इसको बहुत अच्छे से अगर मैं दिखाऊं तो यहाँ से समझ सकते हो, इसमें कलर चेंज कर ले रहे हैं। तो भाई देख सकते हो कि इसमें क्या होता है कि करंट एक तरफ शिफ्ट हो जाएगा, अब वो किधर भी हो सकता है, दोनों अपोजिट शिफ्ट हो सकते हैं, दोनों सेम डायरेक्शन में शिफ्ट हो सकते हैं। ये डिपेंड करेगा करंट कैसा फ्लो कर रहा है नियर बाई कंडक्टर में। अगर नियर बाई कंडक्टर में सेम डायरेक्शन में करंट है, मतलब इसमें से भी अंदर जा रहा है करंट क्रॉस है, और इसके अंदर भी करंट क्रॉस है, क्रॉस मतलब अंदर की तरफ करंट फ्लो कर रहा है, अगर इसमें भी अंदर की तरफ करंट फ्लो कर रहा है तो क्या होगा, तो करंट डेंसिटी जो होगी लेफ्ट वाले में लेफ्ट की तरफ और राइट वाले में राइट की तरफ खिसक जाएगी, मतलब रूठे हुए कपल की तरह एक दूसरे कोने में बैठ जाएंगे दोनों लोग, समझ में आ रहा है। अगर सेम मुद्दे पे लड़ाई हो रही है, मतलब सेम करंट है। वहीं पर अगर करंट की डायरेक्शन अपोजिट है, मतलब इसके अंदर डॉट है और इसके अंदर क्रॉस है, मतलब इसमें से करंट बाहर आ रहा है और इसमें करंट अंदर जा रहा है, this is positive polarity conductor and this is negative polarity. ऐसा होगा, अपोजिट अगर हो गया तो दोनों एक साथ बैठ जाएंगे, ठीक है, पेयर के रूप में पास पास बैठ जाएंगे दोनों, एक ही तरफ करंट शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर हो रहा है। सो ये भी अगेन सेम वजहें हैं। वजहें क्या है, वजह यही है कि भैया उसके अंदर जो वेरिएबल फ्लक्स है उसकी वजह से D I by D T, reactance, ये सब पिक्चर के अंदर आ जाते हैं। अगर सेपरेट वीडियो बनाएंगे तो वहाँ पे इसके ऊपर और डिटेल में चर्चा करेंगे, तो ये भी एक उसी की अंतर्गत आता है। तो एसी जब भी लोगे तो स्किन और प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट तुम्हें पिक्चर के अंदर देखने को मिलेंगे, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। अब क्योंकि ये दोनों इफेक्ट पिक्चर के अंदर आ गए, तो एक बात जो बिल्कुल खास देखने को मिल गई तुम्हें पूरे सिस्टम को अगर ध्यान से देखोगे कि डीसी के अंदर जो करंट है उसके पास इतना बड़ा एरिया है फ्लो करने के लिए, ठीक है, इतना सारा एरिया है इसके अंदर वो करंट फ्लो कर सकता है। लेकिन अगर एसी होगा तो स्किन इफेक्ट अगर केवल हो रहा है तो देखो इतना सा एरिया रह गया, है ना, और प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट भी अगर हो गया तो सोचो ये करंट केवल इधर ही शिफ्ट होकर रह जाएगा, ठीक है, तो केवल इतना सा एरिया रह गया जिसमें करंट फ्लो करेगा, ठीक है, यानी कि ये एरिया भी चला गया। तो स्किन प्लस प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट होने से इफेक्टिव एरिया जो है एसी का बहुत ही ज़्यादा श्रिंक कर जाएगा, ठीक है, देख सकते हो केवल इतना सा एरिया रह गया जिसमें करंट फ्लो करेगा और ये पूरे इसमें फ्लो कर सकता है। तो इफेक्टिव एरिया डीसी का जो होगा वो ज़्यादा होगा compare to the effective area of AC. तो ऐसे केस में क्या होगा, अगर एरिया डीसी का ज़्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है रेजिस्टेंस डीसी का कम होगा। तो इसीलिए अगर कोई तुमसे पूछता है कि यार डीसी का रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है एसी का, तो आंखें बंद करके आंसर बता देना, आंखें खोल के जैसे भी मनो, एकदम से बता देना कि भाई डीसी का रेजिस्टेंस कम होता है, एसी का रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है because of skin and proximity effect. तो आयु समझ में आ गया होगा। तो एक खेल तो ये हो गया कि भैया एसी और डीसी से रेजिस्टेंस वेरी कर जाता है transmission line का। इसीलिए क्या होता है कि जब हम बात करते हैं हाई वोल्टेज transmission की, ठीक है, E H V extra high voltage की जब बात करते हैं और लॉन्ग डिस्टेंसेस की बात करते हैं, तो एच वी डी सी जो है एक अच्छा ऑप्शन है। आजकल काफ़ी जगह पे हम लोग H V D C connect करते हैं। आई थिंक जहाँ तक मैं करेक्ट हूँ कि साउदर्न ग्रिड से जो हमने नॉर्दर्न ग्रिड कनेक्ट करी है वो एच वी डी सी से ही करी है, एक बार चेक कर लेना। मतलब इंडिया में भी बहुत अच्छे लेवल पे एच वी डी सी यूज़ हो रहा है, क्योंकि लॉसेज बहुत कम है, रेजिस्टेंस बहुत कम है यार। सबसे पहली बात तो यही है, क्योंकि इफेक्टिव एरिया जो है डीसी का बहुत ज़्यादा होगा, तो जितना कंडक्टर लेके आए हो वो पूरा पूरा कंडक्टर इस्तेमाल हो रहा होगा। जबकि एसी अगर लोगे तो कंडक्टर का एक छोटा सा कोना ही इस्तेमाल हो रहा है, बाकी पूरा कंडक्टर बस देखने के लिए है मोटा। So that is the case. Now दूसरे और कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिससे अफेक्ट होता है रेजिस्टेंस, तो सबसे पहले स्ट्रैंडिंग की बात कर लेते हैं। स्ट्रैंडिंग, ठीक है, स्टैंडिंग क्या होता है कि स्टैंडिंग बेसिकली अगर हम बात करें दो तरीके के कंडक्टर हम इस्तेमाल करते हैं। इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना रहा हूँ मैं बेसिकली, दो नहीं बहुत सारे तरीके हैं जितने कंडक्टर हम जिनका इस्तेमाल करते हैं। बंडल कंडक्टर्स होते हैं और कंपोजिट होते हैं, स्टैंडर्ड होते हैं, सॉलिड होते हैं, हॉलो होते हैं। तो ये सब कौन से क्या होते हैं और क्यों होते हैं और कहाँ यूज़ होते हैं, इनके ऊपर सेपरेट वीडियो पे मैं काम कर रहा हूँ, तो बहुत जल्दी तुम्हें देखने को मिलेगा उसके ऊपर, ठीक है, थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। तो बेसिकली अगर हम बात करें तो सॉलिड कंडक्टर तो भाई ऐसे मोटा सा कंडक्टर लिया है, एक ही मेटल का बना हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर स्टैंडर्ड कंडक्टर की बात करते हैं तो उसके अंदर क्या करते हैं, छोटे छोटे ऐसे हमने कंडक्टर लेके आए पतले पतले, और उन्हें आपस में लपेट के ऐसे तैयार कर दिया एक रस्सी की तरह, ठीक है। तो वो जो होता है इस तरीके के कंडक्टर जो एक दूसरे के ऊपर स्पायरल हुए होते हैं, such conductor is known as stranded conductor. समझ में आ रही बात ये, क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो ये होगा स्ट्रैंडेड कंडक्टर्स, इस तरीके के ऐसे रस्सी की तरह गुथे हुए जो होते हैं। ना ये जो गुथना, जो रस्सी का जो मैं शब्द यूज़ कर रहा हूँ वो स्पेशली यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि इसी से पिक्चर के अंदर आता है स्पायरल इफेक्ट। समझ में आ रही बात ये, स्पायरल इफेक्ट आता है पिक्चर के अंदर। मतलब हमने क्या करा है, स्पायरल क्या होता है, यही तो होता है इस तरीके से। कभी वाइंडिंग कराने जाते हो तो वो उसमें स्पायरल डालता है ना, स्पायरल वाइंडिंग होती है, तो उसमें इस तरीके के गोल गोल घूमा हुआ जो रिंग टाइप का बनता है। तो ये स्टैंडर्ड कंडक्टर जो होते हैं इनके अंदर ऐसे करके हमने जो गुथा हुआ होता है, इससे स्पायरल इफेक्ट पिक्चर में आ जाता है। ना ये स्पायरल इफेक्ट जो होता है, इसको अगर तुम्हें बहुत डिटेल में जानना है तो भी कमेंट सेक्शन में डाल देना कि सर स्पायरल इफेक्ट भी बिल्कुल नहीं पता, बिल्कुल ऐसे बता दो कि ज़िंदगी बदल जाए, ठीक है। तो मैं स्पायरल इफेक्ट के ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, लेकिन अभी यहाँ समझ लो काम का है केवल रेजिस्टेंस रिलेटेड मैं बता दे रहा हूँ कि स्पायरल इफेक्ट क्या होता है। तो स्पायरलिंग इफेक्ट के कारण क्या होता है, लेंथ ऑफ द कंडक्टर बढ़ जाती है। ऑब्वियस ही चीज़ है, इसको ज़रा ध्यान से समझ लो। मान के चलते हैं इतना बड़ा मैंने सॉलिड कंडक्टर लाया, लेकिन अगर मैं स्टैंडर्ड लाऊंगा तो उसके अंदर जो कंडक्टर होगा अगर उसे उसका एक पोर्शन मतलब केवल इस वाले को निकाल लूँ तो ये कुछ ऐसे ऐसे करके स्पायरल हुआ होगा, ऐसे ऐसे करके स्पायरल, या ऐसे कर लो, चलो ऐसे करके स्पायरल हुआ होगा, गुथा होगा एक के ऊपर एक।
तो ऑब्वियस सी बात है, अगर इस वाले कंडक्टर को जो स्टैंडर्ड से निकाला, इसे स्ट्रेट करूँगा तो ये बहुत बड़ा कंडक्टर निकल के आएगा। समझ में आ रही बात है? ओरिजिनल तो साइज़ इसका ये होगा। इसको क्योंकि हमने ऐसे घुमा घुमा के स्पायरल करके स्टैंडर्ड में कन्वर्ट करा, इसलिए छोटा है। तो एक मीटर का सॉलिड वायर और एक मीटर का स्टैंडर्ड वायर, ठीक है? तो स्टैंडर्ड वायर का जो वायर होगा उसके अंदर, उसकी जो एक्चुअल लेंथ होगी वो मान के चलते हैं दो से तीन परसेंट ज़्यादा होगी। समझ में आ रही है? तो अगर एक मीटर का लेके आते हो तो ये one point two one sorry one point zero two metre का हो सकता है या वन पॉइंट ज़ीरो थ्री मीटर का हो सकता है। ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो ये जो एक्स्ट्रा देख रहे हो ना, दो से तीन percent more than the theoretical length, ये क्यों आ रही है? Because of its spiralling effect के कारण आ रही है। तो जो हमने ऐसे करके ना गोल गोल गोता गोता के जो रस्सी की तरह स्पायरल करा था, तो उसको अगर सीधा करके देखोगे तो एक्चुअल लेंथ जो होती है कंडक्टर की वो काफ़ी ज़्यादा होगी। अब क्योंकि एक्चुअल लेंथ ज़्यादा है तो यार उससे क्या होगा, रेजिस्टेंस बढ़ गया, क्योंकि रेजिस्टेंस तो या इससे कोई मतलब नहीं है कि क्या है, रेजिस्टेंस को मतलब है लेंथ से, resistance direct proportional to length. अब एक्चुअल लेंथ तो एक मीटर, ओ sorry normal length theoretical length तो एक मीटर थी, पर जो उसके अंदर हमने स्टैंडर्ड कंडक्टर इस्तेमाल करा था उसकी लेंथ जो थी वो कितनी थी, वन पॉइंट ज़ीरो टू मीटर, ठीक है? तो बीस सेंटीमीटर ज़्यादा हो गई, ठीक है? अब जब बीस सेंटीमीटर ज़्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है क्या होगा, दो सेंटीमीटर सॉरी दो सेंटीमीटर ज़्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है क्या होगा भाई, वो दिक्कत करेगा, और ये जो दिक्कत करेगा इसकी वजह से रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। तो स्पायरल लेंथ दो से तीन परसेंट ज़्यादा होती है थ्योरेटिकल लेंथ से, तो इसकी वजह से जो रेजिस्टेंस निकल के आता है स्टैंडर्ड का वो भी दो से तीन परसेंट ज़्यादा होता है देन द सॉलिड वायर. यानी कि अगर कहीं सॉलिड वायर यूज़ कर रहे हो और कहीं स्पायरल या सॉरी स्टैंडर्ड वायर यूज़ कर रहे हो तो स्टैंडर्ड के अंदर ज़्यादा रेजिस्टेंस तुम्हें फेस होगा as compare to the solid. समझ में आ रही बात है? On the basis of spiralling length की बात कर रहा हूँ, ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पे, ठीक, समझ में आ गई बात है, लेंथ के बेसिस पे हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो this is the known as spiral effect. एक तो ये हो गया, और भी मैग्नेटिक इफेक्ट भी होते हैं स्पायरल के, उसको हम बाद में चर्चा करेंगे। हालांकि एक चीज़ मैं और बता दूं, स्टैंडर्ड वायर जब इस्तेमाल करते हैं तो स्टैंडर्ड वायर क्या होते हैं कि उसके अंदर थोड़ा सा जो करंट का डिस्ट्रीब्यूशन है वो यूनिफॉर्म हो जाता है, अच्छा हो जाता है, तो इसकी वजह से जो रेजिस्टेंस स्पायरलिंग इफेक्ट के कारण बढ़ता है वो यूनिफॉर्मिटी, करंट की यूनिफॉर्मिटी मेंटेन के चलने करने के चक्कर में थोड़ा सा कम भी हो जाता है, ठीक है, समझ में आ रही बात है। तो ये मिला जुला असर होता है ना। अगर आगे बात कर लेते हैं टेम्परेचर इफेक्ट की, ठीक, तो टेम्परेचर को भी समझ लो, जितने भी मटेरियल हैं। अब देखो रेजिस्टेंस क्या है, resistance direct proportional to length है, resistance direct proportional to rho है and resistance inversely proportional to area है। तो अभी तक हमने एरिया वाला देख लिया, लेंथ वाला देख लिया, स्पायरलिंग इफेक्ट, और यहाँ पे हमने देखा था ए सी डी सी इफेक्ट, ठीक है, ये दोनों चीज़ें देख ली। तो अब दूसरा आता है यहाँ पे रेजिस्टिविटी इफेक्ट, ठीक है। अब रेजिस्टिविटी जो होती है वो मटेरियल की इनबिल्ट प्रॉपर्टी होती है, इसके ऊपर भी मैंने बहुत ही अच्छा एक वीडियो डाल रखा है, जाके चेक करो। Power System की सीरीज़ है वहाँ पे, और सॉरी मटेरियल की सीरीज़ है, मटेरियल में मैंने पढ़ा था टेम्परेचर कोफिशिएंट, ठीक है, होता है ना N T C, negative temperature coefficient, positive temperature coefficient, इसके ऊपर बहुत ही बढ़िया लेक्चर है। साइंस क्या है, science behind the temperature coefficient, last में लिंक दे दूंगा, देख लेना।
तो जब भी हम बात करते हैं रेजिस्टिविटी की, तो ये प्रॉपर्टी तो मटेरियल की है, लेकिन टेम्परेचर से इसका डायरेक्टली सीधा सीधा रिलेशन है। तो अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, फॉर एग्जाम्पल तुम मटेरियल अगर कोई भी लेते हो तो जैसे कि बहुत ही फेमस मटेरियल है आपका कॉपर की बात कर लेते हैं, कॉपर। तो कॉपर का ये कर्व बनाया हुआ है यहाँ पे रेजिस्टिविटी और टेम्परेचर का। तो जैसे जैसे क्या होगा, टेम्परेचर बढ़ाओगे वैसे वैसे क्या होगा, रेजिस्टिविटी देखो इस तरीके से बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। तो ये एक रेजिस्टिविटी और टेम्परेचर के बीच का कर्व बना रखा है मैंने, ठीक। तो ये लेक्चर चेक करो, एनटीसी पीटीसी के ऊपर पूरा सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। इन जो मैंने साइंस बिहाइंड द ये बताया ना टेम्परेचर कोफिशिएंट, उसमें बताया कि क्यों आखिर मेटल की पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है और सेमीकंडक्टर और इंसुलेटर का जो होता है वो negative NTC negative temperature coefficient होता है। नेगेटिव का मतलब टेम्परेचर बढ़ाओगे तो रेजिस्टिविटी रिड्यूस होने लगेगी, रेजिस्टेंस कम हो जाएगा, तो उसको चेक करना। तो अगर हम बात करते हैं टेम्परेचर के इफेक्ट को पिक्चर के अंदर डालें तो टेम्परेचर के अंदर का जो इफेक्ट है वो रेजिस्टिविटी के टर्म्स में डाल सकते हो और रेजिस्टिविटी का इफेक्ट डाल सकते हो अल्फा के टर्म्स में। यानी टेम्परेचर रेजिस्टिविटी को अगर मैं एक लाइन में इंक्लूड करूँ तो temperature coefficient of resistance picture के अंदर आ जाता है। तो यहाँ पे दे, देख रखा है, अगर टी वन टेम्परेचर पे आर वन रेजिस्टेंस है और टी टू टेम्परेचर पे आर टू है, तो R one by R two equal to कितना हो जाएगा, T one plus one upon alpha naught divide by T two plus one upon alpha naught. ये फॉर्मूला हो गया, इसके ऊपर एमसीक्यू आ सकते हैं डायरेक्टली क्वेश्चन, ठीक है ना। यहाँ पे अल्फा नॉट की वैल्यू दे रखी है, अल्फा नॉट क्या दे रखा है, टेम्परेचर कोफिशिएंट है रेजिस्टेंस का एट जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि जीरो डिग्री अगर लोगे तो उसका टेम्परेचर कोफिशिएंट कितना होगा वो यहाँ पे दे रखा है, ठीक है, अल्फा नॉट हो गया। नाउ ये अल्फा नॉट जो होता है ये मटेरियल के ऊपर डिपेंड करता है। तो अगर हम कॉपर ले रहे हैं तो इसकी वैल्यू हो जाएगी zero point zero zero four two seven, और अगर एल्युमिनियम ले रहे हो तो इसकी वैल्यू हो जाएगी zero point zero zero four zero seven. समझ में आ रही बात ये, पर डिग्री सेंटीग्रेड। तो जो भी लोगे उसका वहाँ पे अल्फा नॉट हम प्लेस कर देंगे। तो फॉर एग्जांपल अगर क्या रखा है कि भैया आर वन कॉपर ले रहे हैं तो कॉपर में अल्फा नॉट यहाँ हो गया, टी वन टेम्परेचर मान के पच्चीस डिग्री पर इतना था, सत्ताईस डिग्री पर कितना होगा रेजिस्टेंस, ठीक है। तो सत्ताईस रखोगे यहाँ पे, सत्ताईस डिग्री, अल्फा नॉट की वैल्यू रखोगे zero point zero zero four two seven और आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो आई होप अब तक लेक्चर समझ में आ रहा होगा किस तरीके से चीज़ें हो रही हैं। तो ये हो गया टेम्परेचर का इफेक्ट भी हमने पिक्चर के अंदर देख लिया। नाउ लेक्चर को कंप्लीट कर देते हैं। तो जाते जाते दो लेक्चर मैं सजेस्ट करूंगा। लेफ्ट वाला लेक्चर जो है उसके अंदर अगर आप जानना चाहते हो कि लम्प्ड क्या होते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड जैसा मैंने बताया था, तो लेफ्ट वाला लेक्चर देख लेना। और अगर यहीं पे ये जानना चाहते हो कि साइंस क्या है टेम्परेचर कोफिशिएंट की, आखिर क्यों टेम्परेचर कोफिशिएंट किसी का पॉजिटिव और नेगेटिव होता है, एटॉमिक लेवल पे सीखना चाहते हो विद एनिमेशन, तो राइट वाला देख लेना। ये दो लेक्चर बड़े आ, मेरे बहुत फेवरेट लेक्चर है, इनको ध्यान से देख लेना। और अगर आप तैयारी कर रहे हो किसी भी एग्जाम की, तो अगर आपको एमसीक्यू भी सॉल्व करने हैं इन्हीं सब टॉपिक्स पे, तो उसके लिए मैंने मेंबरशिप चल रही है, साठ रुपये की है, आराम से ज्वाइन कर लो। वहाँ पे हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लगाते हैं और कंपटीशन से रिलेटेड बात करते हैं। यहाँ पे रेजिस्टेंस यहाँ पे खत्म हो गया है। नाउ इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस कैसे होता है, जीएमडी और जीएमआर कैलकुलेशन क्या होती है, उसको हम आने वाले लेक्चर में सीखेंगे। आपने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए धन्यवाद।